मराठा समाज को जो आरक्षण महाराष्ट में कानून के ताथ दिया गया था उसको सर्वोच नयले ने आज खतम किया है, स्ट्रकडाउन किया है, हमारे लिए ये बहुत दुखत घटना है मैं ऐसा मानता हूँ कि पिछले समय जब हमने आरक्षण दिया तो एक केस मुच्चे नयले में गई, हाइपोट ने इस आरक्षण को वएधटताय किया उसके बाद ये केस सुप्रीम कोट में, जिसमें मैं मुख्य मुंत्रीता तब गई, उस समय के चीफ जस्टिस के बेंच के सामने गई, लेकिन चीफ जस्टिस साहाब ने उस समय के उस बेंच ने उसको स्टे करने से मना किया, किन्तु बार में जब एक नए बेंच कॉंस्टिटीट हुआ और इस सरकार के समय ये केस उस बेंच के सामने गई, तो नॉर्मली अध्यादेज जो होता है, अडदनन जो होता है उसको स्टे किया जाता है, और जो कानून होता है, आक्ट होता है, उसको स्टे नहीं किया जात परंतु इसको stay मिला और बाद में आज उसको struckडाउन किया गया तो कुल मिलाकर इस सारे मामले में जिस प्रकार से राझ्य सरकार ने ध्यान देने के आवशक्ता थी उसको राझ्य सरकार ने नहीं दिया जो एक सम नवै राज्य सरकार में और वकीलों में होना चाहिए था वो समनभय भी हमको नहीं दिखा कई बार राज्य सरकार के सुप्रीम कौर्ट में सिनियर काउंसिल्स को यह बोलना पड़ा कि हमको कोई इंस्ट्रक्शन से नहीं मिले हैं हमारे पास जानकर ही नहीं है और कुल मिलाकर आज जो फैसला आया है उन निराचा जनक है अब हमारी सरकार से मांगए कि सरकार ने तुरंत इसके उपर सीनियर काउंसिल्स का पैनल तैयार करके और इसमें हम क्या रास्ता निकाल सकते उसका एक पेपर तैयार करना चाहिए और सभी पक्षों को साथ में लाकर एक मिटिंग करन कि यदिए